बुराई पर सच्चाई की जीत, अधर्म पर धर्म की विजय मुंबई में कोरोना काल में हुआ रावण का तहन सांता क्रूज में दशहरा निमित्थ विज्या दश्मी की धूम उत्तरभारतिय विश्व महा संका गवरावपूर्ण 27 वा साल मुंबई की सांता क्रूज पस्चि में स्थित धरमवीर संभाजी किलना गड़ में हर साल की तरह इस साल भी दशहरात्यों हर बड़ी दूम धाम से मनाया गया लेकिन कोरोना वाइरस की वज़ा से महरास्त सरकार और मनपाप्रसासन ने कुछ जरूरी दिशा निर्देश जारी किये थे जिसका यहां बखुबी पालन किया गया वरना हर साल दशहरा की मौके पर धरमवीर संभाजी मैदान पर लोगों की जो भीड उमरती है वो देखते ही बनती है अपनी टीवी स्क्रीन पर इन तस्वीरों को आप देखिए जिन में आप अंदाजा बड़े सहजता के साथ लगा सकते हैं कि हर बार के मुकाबले इस बार रावन कुरोना की गाइड लाइन के तहद बनाया गया और नियमों का फालन करते हुए दहन किया गया हिंदू पंचांग के अनुसार दिवाली से ठीक 20 दिन पहले आश्वीन मास की शुकल पक्ष की दश्मी तिथी को दशेहरा बनाया जाता है मर्यादा पुरुशोत्तम भगवान श्रीराम ने इसी दिन रावन का वद किया था इसी के मद्दे नजर उत्तर भारती विसो महसंग द्वारा रावर दहन किया गया जिसमें राजनितिक और समाजिक शेत्र के अलावा इस्थानिय रहिवासी बड़ी संख्या में मौजूद रहे इस मौके पर इस्थानिय नगर सेवी का हेतल गाला ने सभी को दशेहरा की शुब कामनाएं दी और लोगों से अपील करते हुए कहा कि मास्क का इस्तेमाल और समाजिक दूरी का पालन हम सभी के लिए अनिवारे है कम लोगों में या कम फैला है करोना उसके लिए ये प्रयास चालू है और इसमें रिली सबका एफट भी ज़रूरी है जैसे मैं हूं या जो भी नागरिक है तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है कि भाई लोग कम है अच्छा है सोशल डिस्टंसिंग मेंटेन होनी ही चाहिए लोगों के लिए है ये सब कुछ देखे ये पहले तो सबसे पहले मैं बताओं ये चोटे इतने चोटे स्केल पे ये हो रहा है ना कि बहुत चोटे स्केल पे हो गया मने अगर मैं इतने सालों से आ रही हूं तो इसमें 100% पूरा भरा रहता था बार पब्लिक खड़ी रहती थी और आज उसमें देखो अब गिनके कितने मेरे कहले दस पंदरा कुर्ची लगी हुई है तो दुखतो होता है ना आप एक बड़े प्रोग्राम में आते हो और इत हैं इंडियन धनवंतरी के नाम से विख्यात साइंटिस्ट मुनेर खान भले ही किनी कारणों के चलते इस कार्यक्रम में नहीं पहुँच पाए लेकिन कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए उन्होंने अपना महतोपूर योगदान दिया संतक्रूस पस्चिम में उत्तर भारती विस्व महासंग द्वारा आयोजित दशेहरा कारिकर में पधारे सभी अतीथियों का जम्मान संस्था के पदाधिकारियों ने किया इस मौके पर संस्था की तरफ से उन लोगों को स्रध्धान जली अर्पित की गई जो कुरूना महा मारी और अन्य कारणों के चलते इस दुनिया से हमेशा हमेशा के लिए चले गए धरमवी संभाजी मैदान में संस्था के दिवंगत उपाध्यक्ष शाम सिंग, दिवंगत पुर्वनगर सेवक, मोहन लोके गावकर, दिवंगत सदस्य, राकेश सिंग समेथ कई दिवंगत आतमाओं की शान्ती के लिए दो मिनट का मौन रखा गया मंच का संचालन, संस्था के मुबई अध्यक्ष और इन 24 न्यूस के प्रबंध संपादक अवनिंद्र आशुतोष ने किया मैं सबसे पहले बढ़ाई देना चाहूँगा कि हमारे उत्तर भारतिय विश्मासंग के जो अध्यक्ष है योवेश, पांडे जी बहुत मिनट से इन्होंने इस कारकम कायजुल किया है, एक जोड़दार साली हो जाए इनकी नाम पर सबसे पहले मैं तमाम दर्शकों को उत्तर भारतिय विश्मासंग की तरफ से दशारा की बहुत बहुत शुकामना देता हूँ और जिस तरह से 1994 से ये सफर यहां तक पहुचा है, ऐसे में दो साल हमारे बरबाद हो गए है, because of Corona. Corona ने जो दस्तक दी, तो उसके पीछे जो आवाज आई, उसके में सिर्फ मौत ही करा ही देखा हूँ मौत कितने लोगों ने साथ छोड़ दी ऐस दोर में, और ऐसे में हमने इस संसकार को, इस संस्कृति को जिंदा रखने की बस कोशिश की है, कि हर साल रावन जो जलता रहा है, उसके संस्था पक प्रकाश जानी जी को मैं बहुत धनिवाद देना चाहूँगा, इस संस्था स जितने भी लोग जोड़ो हैं, सारे पदा दीकारियों को मैं बधाई देना चाहूँगा, और मुझे एक नई जिम्मेदारी थी है, उत्तरभारतिय विश्मासंग ने, कि मैं मुंबई का अध्यक्ष बनूँ, तो बता और मुंबई अध्यक्ष होने के नाते में, आने वले अपना आशिरवाद दिया है, इस संसा को योगदान दिया है, लगातार वो आते रहें, लेकिन इस बार कोरुना काल की बज़स नहीं आए, उनकी तरब से आप तमाव दर्शोकों को बहुत बर शुप कामना है, उन्होंने हर बार की तरह इस बार भी कहा है, कि आपको मैं ब जर्भारती विसो महासंग के रास्ती अध्यक्ष योगेश पांडे ने सभी अतितियों का सम्मान किया और उन्हें ऐसे ही हर साल धरमवीर संभाजी मैदान में दशहरा के उपलक्ष में आने का उन्हें नियोता दिया कहें क्या यह सवाल हमारे लिए बड़ा अजीव है क्योंकि माहौल कुछ ऐसा हो गया है कि लोग अभी कमने सुना था कि चार यूग होता है यह पाच्वा यूग आ गया करोना यूग उसके अंध्यकर हमें कहा गया कि आप डिश्टेंग्स बनाकर रखिए मास्का उप्योग क कि यह पब्लिक को ना बुलाई अगर पब्लिक नहीं आती है तो आपका कारिकम सफल है ऐसा अज जी आर करना पड़ा है कि देखिए ऐसा है कि गाइडलाइस मैंने पढ़ा उसके अंदर मुर्ती जो है गनेश की मुर्ती दुर्गा की मुर्ती उसके चार फिट का लिखा गय और दूसरी चीज हमने जहां हमारा पचीज पुट तक जाता था हमने सीमीत करके दस बारख फिट में ही काम कर दिया और क्या कहीं से जादा इतनी छोटे से प्रोग्राम को करके हम ऐसा लग रहा है जैसा में कुछ किया है मुनिर खार जीनी का मैं कोट-खोट धन्यवाद कर में उन्होंने जो हमारे इस इस तमय का जो महाल था को नगार एक रुपया भी हमने डोने सब्सक्रूप में लाना भारी था लेकिंशन दिल से आगे बढ़े और उन्होंने का जो भी स्वयोग मिला काफी संदर और पचाशा जार कामें बढ़िया अनुदान किया और इससे जाद में खाओं और हमें एक खुशी है मेली कि हमारे साथ एक मित्र हमारा अवनिंद आशुत हो जिसको हमने मुंबई का अध्यक्ष बना के हम फक्र मसूस करते हैं कि ऐसे कंधों पर भाड़ दिया जो मुंबई नहीं पूरे इंडिया पर राज करेगा लेकि 1994 से जब हम डिगरी कॉलेज में पढ़ा करते थे उस समय से रावन दहन के शुरुवात की गई है सांत्यकुरूस पस्ची में बड़े छोटे पहमाने पर होता था लेकिन जैसे जैसे समय बीता वैसे वैसे रावन की प्रतीमा का आकार भी बढ़ता गया करीब करीब 30 से 32 फिटके रावन यहां तैयार किये जाते थे जो देखते ही देखते मुंबई का सबसे बड़ा कारिक्रम बन गया था लेकिन कोरोना महामारी के चलते इसे इस बार बड़े सीमित तरीके से मनाया गया चुकि जो गाइडलाइस एड्मिनिस्ट्रेशन ने जारी की है उसको पा उर्जगार तो सुनने को मिलती है उसी के में परिकाल लमना करते हैं लोगों की भूमी का सबसे ज़ादार रही है और इस कारेक्रम को सफल बनाने में जिन लोगों ने योगदान दिया है उन विभ्यूतियों में साइंटिस्ट मुलिर खान नामेक है जो साल 2019 में जब दशारा मौत्सव आयुजुद किया गया था उस समय उन्होंने एक लाख रुपए का चेक उत्तर भारतिविस महासंग को अनुदान किया था इस बार उन्हों जो अपने उपर उसकी एक तरह से परचाई कह सकते हैं उनका साया है और ऐसे ही मोहन लोके गावकर एक बड़ा नाम है जो इस कारेकरम को सफल वनाने के लिए हमेशा हमारे साथ खड़े रहा करते थे लेकिन कोरोना के चलते उनकी भी मौत हो गई है और हम बहुत दुखी है आज उनकी अनुपस्तिती को लेकर बाकी तो कारेकरम जैसा था उस तरीके से सफल हुआ तो कुल मिलाकर कोरोना काल में बड़े शान्ति पूर्ण तरीके से और सरकारी दिशा निर्देशों के बीच बुराई पर अच्छाई के जीत के प्रतीक एहंकारी रावण का दहन कर दिया गया वीडियो जर्नलिस्त देवानन सिंग के साथ प्रदीप शर्मा इन 24 न्यूज मंबाई